आज हम लोग क्लास 11 पार्ट 6 रैखिक और समिकाएं लिनियर इनिक्विल्टी प्रश्णावली 6 दसनों 1 करेंगे जिसके अंत्यगत पहला प्रश्ण है लिखाए हल कीजिये देखे इसको आप हल करना है 24 से अक्स less than 100 ठेना और जब देखे पहला क्या दिया हुआ है यक्स एक प्राकृत संख्या है एक प्राकृत संख्या है और सिकेंड नमबर पर क्या है यक्स एक पुनांख है ठीक न तो पहला देखे इनके लिए हल करना है तो पहले हम इसको समीका को हल करते हैं पहले अब क्या करेंगे हम 24 से दो तरफ भाग कर देते हैं लिखेंगे दोनों पक्छों में में 24 से भाग देने पर भाग देने पर तो लिखेंगे हम या पर 24 यक्स बटे 24 लेस देन 100 बटे 24 ठीक न तो ये 24 चोबिस तो कैनिसल जाएगा यक्स लेस देन इसको क्या करेंगे हम 4 चंग 24 चार पचीस ती हो गया 25 बटे 6 ठीक न जब हम इसको भाग करेंगे तो देहें कितना आएगा भाग कर लेते हैं इपर छे पचीस छे चोब चोबिस एक छे कम छे चार दस जीरो छे चंग छतिस ठीक न लगभग चार दसमलो एक छे आ रहा है ठीक न तो लगभग ये चार दसमलो एक छे है लगभग लगभग ले लिए देखे ये लिखा ठीक न अब ठीक अब देखे हमको पहले क्या करना है यक्स एक प्राकरतिक संख्या है तो हमको देखे यक्स मलब चार दसमलो एक छे से छोटा प्राकरतिक संख्या हमको लेना है तो देखे प्राकरतिक स संख्या कहा होता है एक दो तेन चार एक दो तेन चार पांच इस प्रकार ये प्राकर्तिक संख्या होती है प्राकर्तिक संख्या एक से प्रारम होती है और अनंत तक जाती है हमको 4.16 से छोटा चाहिए ठीक ना तो देखें ये हमारा लगभग यहां परा रहा है चार दसमलो एक छे यहां पर लगव कहीं आएगा ठीक ना तो अगर इससे छोटी प्राकरतिक सांग क्या खोजे तुमको देखे चार तीन दो एक मिल जाएगा ठीक ना तो हमको देखे सलूसन आ गया हल आ गया हल समुच्च आ गया एक दो तेन ये चार ठीक ना ये पहले के लिए आंसर हो गया हल समुच्च है ठीक ना अब देखे इससे तरह अगर ये एक पुनांख हो तो पुनांख के लिए क्या करेंगे अब देखे इसके लिए पहले पुनांख पता होना चा और यहाँ पढ़ाएगा माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, यह माइनस infinite और यह प्लस infinite, तो हमको क्याँ चाहिए 4 दसनुलो 1 चे से छोटा है ना, तो लगबग यहाँ पर 4 दसनुलो 1 एक लगबग आएगा इसके छोटा यह सब संख्याएंगी तो हम यहाँ पर प्राप्त हुआ ठीना तो यह हल समुच कहते हैं हल समुच है यह है ना यह सलूशन सेट है यह ठीक ना तो इस पकार देखें प्रस नमबर एक हल हो गया अब प्रस नमबर दो देखेंगे देखें प्रस नमबर दो है तो हम इस समीका को पहले हल करते हैं माइनस टुवेल एक्स क्रेटर देन थाटी तो अब देखें जैसे समीका को हल करने के लिए हमने नियम बताया था कि यदि किसी देखें अगर हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे माइनस 12 से भाग करेंगे थे ना दोनों पक्षों में मैनस 12 से भाग करेंगे. अब चुकि बोला था किसी भी असमिका में अगर हम रिनात्म संख्या से गुड़ा करें या भाग करें तो जो असमिका का चिन है वो पलड़ जाता है. तो देखें इसमें में क्या करेंगे लिखेंगे दोनों पक्छों में माइनस बार से भाग देने पर भाग देने पर तो देखें भाग देंगे माइनस बार एक्स बटे माइनस बार गरेटर देन अब देखें चीन बदल जाएगा इसका ठीक न इसमॉल इसमॉल देंग जाएगा माइनस बार ठीक न तो यह माइनस बार माइनस बार यहां से कट जाएगा यह बचाएगा चार ति ये 3 दूनीच है और 3 पचे 15 तो देखे क्या आया यक्स is less than minus 5 by 2 या कहिए यक्स कितना हो गया minus 2.5 है ना कम है किसे minus 2.5 से ये कम है अब देखे हमको पहला कैच्छे करना था कि यक्स एक प्राकर्तिक संख्या है ठीक ना और प्राकर्तिक संख्या देखे कहां से प्रारम होती ह देखे प्राकर्तिक संख्या होती है एक, दो, तेन, चार, पांच इस प्रकार होती है ठीक ना ये धनात्मक मतलब प्लस 1 से शुरू होती है और देखे इसमें बोला है कि less than minus 2.5 से होना चाहिए तो minus 2.5 से minus मी आंसर आएगा ठीक ना तो इसलिए हमको प्राकर्तिक संख्या में एक भी नहीं मिलेगी तो बोलेंगे कोई हल नहीं है कोई हल नहीं है ठीक ना इसमें तो वो minus संख्या मिल लए है तो इस परकार पहला भाग हो गया अब देखे अगर दूसरा भाग करें देखे यक्स एक पुनांख है पुनांख के लिए उने बताया था लेकि माइनस वन माइनस टू माइनस टी माइनस फोर यह माइनस इंफाइन तर ठीक ना तो अब देखे इसका क्या सलूशन सेट क्या बनेगा हमारा तो देखे लिखा है माइनस टू पउट फाइब यहां आएगा तो इसके हमको इधर जितनी भी छोटी संख्या है वह हम लिखेंगे यहाँ पर तो देखे क्या लिखा माइनस त ride माइनस चार इनस पाँच डिना इस पर कार ये जैएगा तो देखिए इसका भी प्रेस्ट नमबर 2 के दोनों भाग हमने हल कर लिया अब प्रेस्ट नमबर 3 देखेंगे देखेंगे प्रेस्ट नमबर 3 है तो हम इसको हल करते हैं पहले 5x-3 less than 7 तो मैनस 3 पक्छानते कर देंगे डाई तरह पक्छानते करेंगे तो यह प्लस 3 हो अब दोनों पक्छों में 5 से भाग कर देते हैं बटे 5 और यह 10 बटे 5 cancel हो गया 5 दुनी 10 तो यक्स छोटा है 2 से यह प्राप्त हो गया हमको अब देखें पहला लिखा हुआ है यक्स एक पुनांक है ठी ना पुनांक में क्या होता है 0 से लेका प्लस इंफानेट प्लस 1 प्ल छोटा लेना हो तो हमको देखें क्या मिलेगा 2 से छोटा मतलब 1 0-1-2-3 इस प्रकार हमको यह आगया solution set ठी ना हल समूचे मिल गया और दूसरे के लिए गर बात करें तो देखें लिखाई यक्स एक वास्तिविक संख्या है ठीक ना तो वास्तिविक संख्या है तो 2 से छोटा ठीक ना तो 2 से छोटा आपको देखें क्या मिलेगा 01234 यह प्लस में और यह माइनस 1-2-3-4 इस तरह ठीक ना तो देखें 2 से छोटा मतलब यह 2 से छोटा देखें यहां से 2 नहीं 2 से छोटा यह है ठीक ना मतलब 1.1, 1.2, 1.3 ये सब कुछ भी सी के अंदर आएगा ठीक ना, तो देखे इसको कैसे लिखेंगे ये 2 2 को सामिल नहीं किया इसलिए खुला है, ठीक ना open interval बोलते हैं, ठीक ना open bracket हैगे, और ये कहाँ आ जागा minus infinite तक तो ये minus infinite तक हमने लिख लिया ठीक ना, तो इसका हल इस प्रकार हमको प्राप होता है तो प्रस्ट नमबर 3 देखे हल कर लिया, प्रस्ट नमबर 4 देखते हैं देखे प्रस्ट नमबर 4 है तो इसको हल कर लेते हैं पहले 3 x plus 8 greater than 2 8 पक्षानता करेंगे दाई तरफ, 3 x greater than 2 minus 8 3 x is greater than 3 x बटे 3 बड़ा है, minus 6 बटे 3 कट गया, ये आया 3 दुनी 6 minus 2 ठीक ना, तो x greater than minus 2, अब देखे पहला क्या है, पुंडांग चाहिए तो x minus 2 से बड़ा greater than है, तो minus 2 से बड़ा क्या हमको मिलेगा, देखे हमको मिलेगा, minus 1 0, 1 2, 3 ठीक ना, तो इस प्रकार इसका ये solution set मिलेगा, हमको हल समुचे मिला है, ठीक ना और दुसरा देखते हैं दुसरे में लिखा है, यक्स एक वास्तविक संख्या है, ठीक ना तो देखे, इसको हम बनाएंगे वास्तविक संख्या है, तो कहां से लिखेंगे, देखे यक्स इस greater than minus 2 ठीक ना, तो minus 2 से बड़ा, ठीक ना, मतलब minus 2 को सामिल नहीं करना है और minus 2 से बड़ा जाना है तो क्या करेंगे, बड़ा क्या होगा, minus 1 0 इस तरह, ठीक है ये हम लिख देते हैं इसको पहले, संख्या रेखा पर दिखा लेते हैं देखें, 0 ये 1, ये 2 ये 3 minus 1, minus 2 minus 3, ठीक ना इस प्रकार लिखा हमने, अब देखें इसमें बहुता है, greater than minus 2 देखें, ये रहा, ठीक ना इस से बड़ा हमको इस सब लेना है यहां से बस इस minus 2 को छोड़ कर बाकि ये जो संख्या यहां पर भी आईगी, ये सभी संख्या को भी लेना है, फिर minus 1, 0 1, ये सब जो भी संख्या बीच बीच में आईगी, ठीक ना, पुनांग क्या होता है केवल रिनात्मक और धनात्मक और सुन, ये सब संख्या बीच बीच में गैब में जो ये सब आ रहा है है ना, minus 1.9, 1.8, 1.7, 1.2, 1.2 ये सब जो भीच में आ रहा है वो भी तो वास्त्पि संख्या है ठीक, ना, फुनां पुनांक में विनात्मक और धनात्मक अpower दसमलो वाली संख्या मगर वास्त्पि संख्या में भिनात्माग दस हम लोग यह सब लेते हैं हम लोग तो देखे अगर हम इस तरह समुच में बना कर लिखे हम देखे जैसे अगर हम इसको इस प्रकार लिखे हैं देखे माइनस 2 से बड़ा मतलब माइनस 1, 0, 1, 2 लिख दें तो इसका ये पूरी वास्त्वी संख्या को पर्दसित नहीं करता है अगर मैं बोला माइनस 1, 0, 1, 2 तो इनके बीच की संख्या तो मैंने यहाँ पर नहीं लिखा 0.1, 0.2, 0.3 ये तो मैंने नहीं लिखा तो इसलिए इस तरह लिखते हम लोग नहीं हैं वास्त्री संख्या को जब भी दशमलोः भिन्यात्म सब को कभर करना है तो हम इस तरह समुच नहीं लिखते हैं ठिक ना? मतलब इसका मतलब हुगा कि एक और दो तो एक और दो कीवल इसमें एक दशमलोः दो हमने नहीं लिखा एक दस्मनफ्ती नहीं लिखा तो मतलब हमने पूरा सेट वास्त्री संख्या का नहीं लिखा इसलिए हम इसको अंतराल में लिखते हैं ठी ना, देखें अंतराल का मतलब जैसे अब बोला है माइनस टू से बढ़ा तो क्या किया हमने लिखा यहाँ पर मतलब माइनस 2 को छोड़ कर इसलिए open interval है open bracket है open है मतलब माइनस 2 को सामिल नहीं किया और कहां तक जाएंगे plus infinite तक अब देखें इसका मतलब क्या हुआ कि माइनस 2 से बड़ी जित्ती भी संख्या है मतलब माइनस 1.9 माइनस 1.8 माइनस 1.7 इस प्रकार आप जाएंगे माइनस 1.9 फिर माइनस 1 आया ठीक नहीं तो यह माइनस 1 यहां आगया रहा फिर लिखेंगे माइनस 0.9 0.8 फिर यह 1 आया फिर लिखेंगे 1.1 1.2 1.222 भी लिख सकते हैं तो यह सभी संख्या जो माइनस 2 के बाद है यह सभी इस अंतराल के अंदर सब को सामिल हो जाता है कर लेते हैं इसलिए वास्तिवी संख्या को हम इस प्रकार अंतराल में लिखते हैं ठीक ना तो इसमें और इसमें यह अंतर होता है ठीक ना तो प्रस्ट नमबर 4 हमने देखिए हल कर लिया अब प्रस्ट नमबर 5 देखते हैं इसके आगे है निम्न लिखित प्रस्ट 5 से 16 तक वास्तिवी संख्या यक्स के लिए हल कीजिए ठीक ना तो हमको इसको हल करना है और इसको यक्स का मान वास्त्वी संख्या के लिए है ना यक्स belongs to real number ठीक ना तो वास्त्वी संख्या हमको दे रखा है कि वास्त्वी संख्या यक्स जब वास्त्वी संख्या हो तो हमको यक्स का मान क्या करता है ठीक ना तो देखे क्या करेंगे हम जैसे हल करते हैं ठीक ना, तो 4 में 6 गया, minus 2x, और ये 4 हो गया, ठीक न, 7 में 3 गया, 4, अब क्या करेंगे, दोनों पक्षों में minus 2 से भाग करेंगे, ठीक न, तो अगर हम मिरिनात्मक संख्या से भाग कर रहे हैं, तो ये असमिका का चिन बदल जाएगा, तो लिखेंगे, देखे, minus 2x, बटे, minus 2, तो ये चिन बदल जाएगा, ठीक न, और 4 बटे, ये minus 2 हो गया, देखे, ये तो cancel हो गया, ये आया, x greater than, 2 एक कम, 2 दोनी, 4, मतलब minus, ये 2 प्राप्थ हुआ हमको, ठीक न, अब देखे, x कमान, greater than minus 2, ठीक न, तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, देखे, minus 2 तो सामिल नहीं है, तो हम लिखेंगे, minus 2 open interval, और minus 2 से बड़ा, मतलब minus 1, minus 2 से बड़ा, मतलब minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, up to, मतलब इसमें जितना इधर जागा, plus infinite तक जाएगा, तो ये वास्तिवी संख्या के लिए हम इस तरह अंतराल में लिखते हैं, ठीक न, तो minus 2 से infinite, छठमा कोशन देखते हैं इसमें, तो छठमा में है, 3X, minus 7, greater than 5X, minus 1, तो इसको देखें, इसको भी इसी प्रकार हल करेंगे, 3X, 5 को 22 पक्चांतर किये, और minus 7 को 22, तो plus 7 हो गया, 3 में से 5 गया, minus 2X, greater than, 7 में 1 गया, 6, अब दोनों पक्चों में, minus 1 से, इसको इस तरह लिक्स भी सकते हैं, दोनों पक्चों में, minus 2 से, भाग देने पर, भाग देने पर, तो भाग दे लेते हैं, minus 2X, बटे, minus 2, greater than, 6, minus 2, तो देखें, चीन बदल जाएगा, चीन जरूर याद रखिएगा, चीन बदल जाएगा, जब minus से, गुड़ा करेंगे, या भाग करेंगे, तो यह तो cancel हो गया, यह यक्स, 2, 1, 2, 3, 6, तो यह हो गया हमारा, minus 3, तो मतलब बोला है, minus 3 से छोटा, ठीक न, छोटा, yes, is less than minus 3, तो minus 3 से छोटा मतलब हमको, minus 2, मतलब minus 3 से छोटा मतलब minus 4, minus 5 की तरफ जाना है हमको, ठीक न, तो देखें, इसका answer क्या हैगा, open interval minus 3 से, देखें, हमको 2 तरफ जाना है, तो यहा लिखेंगे, minus 3 से बड़ा, छोट चाहिए, तो यह हो गया, infinite, ठीक न, तो यह हो गया, minus infinite तक, ठीक न, तो minus 3 से छोटा, है न, छोटा मतलब हमको, बाई तरफ मतलब minus 4, minus 5, minus 6 की तरफ जाना है, वास्त भी संख्या है, इसलिए हमको, इसको अंतराल में लिखना है, ताकि minus 3 के बाद, जितनी भी, बीच में, minus 3 या, minus 4 के बीच में, जो भी संख्या है, उसको भी हम कभर कर लें, तो minus 3 और इस तरह minus infinite तक, ठीक न, तो प्रश नमबर 6 भी हमने हल कर लिया, देखे, प्रश नमबर 5 में, यहां 6x लिखा है, यहां question में 5x लिखा हुआ है, ठीक न, तो देखे, हम इसको भी यहां पर हल कर द कर देते हैं, ठीक न, इसलिए question ठीक से देख के लिखना चाहिए, देखे, हम इसको इधर पक्षानता करेंगे, तो यहां 4x minus 5x less than 7 minus 3, तो 4 में से 5 गया, minus x less than 4, तो जब इसका, देखे, minus है, minus से गुड़ा करेंगे, दोनों पक्षों में, तो यह minus, यह plus हो जाएगा, और य minus हो जाएगा, तो देखे, यह क्या होगा, चिन इसका जरूर बदल देंगे, ठीक न, जब हम minus से गुड़ा कर रहे हैं, दोनों पक्षों में, तो यह minus plus हो जाएगा, और यहां एक minus लग जाएगा, ठीक न, और यह चिन बदल जाएगा, तो अब देखे, यहां पर, देखे, इसमें और इसमें यही थोड़ा सफरक्था, यह minus 2 यह minus 4 आया है, ठीक न, बाकी सब इसी तरह हम लोग कर रहे हैं, तो देखे, इसका अंतराल क्या होगा, minus 4 से infinite होगा, ठीक न, तो देखे, इसको correction कर लिजेगा, यह परस नमबर 5 का है, और यह परस नमबर 6 हो गया, अब द एक तरफ, बीना x वाले एक तरफ, तो लिखेंगे 3x, minus 2x, less than or equal to minus 6, और यह पक्छांतर होगा, तो plus 3 होगा, 3 में से 2 गया, x less than or equal to, यह minus 3 पराप्त होगा, ठीक न, अब देखे, इसमें लिखाए, बराबर भी minus 3 है, ठीक न, minus 3 और उससे छोटा, तो हमारा देखे, क्या हल आएगा, देखे, अब न, close interval में लिखेंगे, ठीक न, बंध है यह, अब इसमें क्या क्यों कि minus 3 को भी हम लोग सामिल करेंगे, और कहां तक जाएगे, छोटा मतलब इधर लिखाएगा, देखे, यहां से लिखेंगे, minus 3 और यह minus infinite, यह अपना, यह आपका answer आएगा, ठीक न minus 3 को close interval में लिखेंगे, इस bracket में लिखा है, और यह छोटा है, तो minus infinite तक जाएगा, ठीक न, तो इस पकार press number 7 हल हो गया, अब press number 8 देखते हैं, तो देखे, press number 8 है, इसको भी हल करते हैं, 3 दू नीचे, minus 3x, greater than or equal to, 2 minus 2x, तो xx एक तरफ करेंगे, तो लिखेंगे, माइनस 3x, इसको पक्छानता करेंगे, तो plus 2x हो जाएगा, और greater than or equal to, 2, और यह जाएगा, तो minus 6 हो जाएगा, यह हो गया, देखे, minus x आएगा, greater than or equal to, यह हो जाएगा, minus 4, ठीक न, जब हम minus से दोनों पक्छों में गुड़ा करेंगे, तो minus का चीन हट जाएगा, ठीक न, ठीक न, अब देखे, बोलता है, 4 के बराबर, और 4 से छोटा, तो 4 के बराबर के लिए हम close interval लिखेंगे, 4, और इधर कितना, minus infinite, तो minus infinite, यह open interval, ठीक न, तो इस पकार देखे, प्रस नमर 8 भी हमने हल कर लिया, कॉमा है यह, ठीक न, और प्रस नमर 9 देखते हैं, देखे, दे और इसका करेंगे, तो 6x, प्लस, 2, 3, 6, 3, 2, 6, less than 11, और इंको जोड़ देंगे, 3, 2, 5, 6, 5, 11, x, ठीक न, बटे 6, less than 11, ठीक न, जब पक्छानता करेंगे, तो जाएगा, 11, गुडे, 6, बटे 11, ठीक न, जो नीचे उपर हो गया, उपर हो नीचे हो गया, 11 से कड़ जागा ये, तो ये आया, x is less than 6, मतलब, x छोटा है, 6 से, तो 6 से छोटा है, मतलब, 5, 4, 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2, ये सब मतलब इस तरफ जाएगा, तो लिखेंगे हम लोग, 6, फिर, और ये, minus, infinite, ठीक न, तो देखेंगे, इसका अभी हल हो गया, प्रस नमबर अब 10 देखते हैं, देखें ये, x, x, एक तरफ कर लेते हैं, तो ये जाएगा, x बटे 3, minus x बटे 2, greater than 1, इसका लगुतम लेंगे, तो ये 6 हो जाएगा, और ये हो जाएगा, 2x minus 3x, greater than 1, ठीक न, लगुतम लिया है, simple, 2 में से 3 गया, minus x बटे 6, greater than 1, अब देखें, हम यहां क्या करेंगे, दोनों से गुड़ा कर देते हैं, देखें जब minus से गुड़ा कर रहे हैं, तो क्या होगा, ये चीन बदल जाएगा, तो लिखेंगे, माइनस 6 से मुड़ा कर रहे है, देखे, दोनों पक्षों में, ये, ति चीन बदल गया, एक गुड़े minus 6, ठीक न, देखें, ये, ये cancel जाएगा दो माइनस मिलके प्लस हो जाएगा यक्स चीन बदल दिया है हमने ये माइनस 6 पराप्त हुआ दोनों पक्षों में माइनस 6 से गुड़ा करने पर तो देखे यक्स is less than माइनस 6 माइनस 6 से छोटा मतलब माइनस 7 माइनस 8 की तरफ जाना है हमको तो इसका देखे क्या होगा ये माइनस 6 से माइनस इंफाइनेट तर ठीक ना तो ये अंतराल हो गया तो देखे प्रobic नमबर 10 हो गया हल हो गया अब प्र organize नमबर 11 देखते हैं यही पर देखे इसको करेंगे तो घा मैनस ये हो जगा तें दूनी 6 बटे 5 और 10-5x बटे 3 अब हम 3 गुड़ा कर लेते हैं दोने तरफ 3 का यहाँ गुड़ा कर लेंगे, 5 वहाँ गुड़ा कर लेंगे तियो जाएगा 3, 3x-6 और 5, 10-5x ठीक न? अब कोश्टा खुल लेते हैं तिर 3 तरिकाई 9, 6 तरिक 18 और 50-25x ठीक न? 5 बचे 25 x x एक तरफ कर लेते हैं 9x प्लस 25x एक तरफ लेस देन और इक्वल टू 50 प्लस 18 तो यह जाएगा इनको चोड़ लेंगे 9, 5, 14 यह हो गया 34x और लेस देन और इक्वल टू 8 और 6 ठीक है अब यह हो जाएगा 68 बटे 34 ठीक न? तो 34 दुनी 68 ही होता है तो एक और यह दो बार में तो क्या आया x is less than or equal to 2 तो देखे इसमें 2 बराबर भी है और less than मतलब कम मतलब minus infinite की तरफ जाना है अबको ठीक न? तो हम लिखेंगे 2 और यह और यह minus infinite यह open interval ठीक न? तो इस पकार इसका भी देखें हल हो गया अब अगला question देखते हैं देखें प्रस्ट नमर 12 है तो इसको हल करने के लिए देखें क्या करें हम यदि हम दोनों तरफ अगर 6 से गुड़ा कर दें तो यह बटे बटे में जो है वो कट जाएगा ठीक न? तो देखें अगर हम गुड़ा करता हूँ 6 से तोनों पक्षों में अगर 6 से गुड़ा कर लूँ तो देखें यह हो गया 3x बटे 5 प्लस 4 greater than 6 गुड़े 1 बटे 3 x minus 6 ठीक न? तो यह तो cancel हो गया 2 ती आई 6 हो गया ठीक न? और 3 एक कम और 3 दूनी 6 तो अब हम इसको देखें यहां लिख लेते हैं 3x बटे 5 प्लस 4 greater than equal to 2 और 1 गुड़े 6 अब अब अंदर गुड़ा कर देते हैं हम लोग ठीक न? तो इसको कर देंगे 3 तरिकाई 9 बटे 5 प्लस 12 greater than और equal to 2x minus 12 x x एक तरफ तो 9x बटे 5 minus 2x greater than और equal to minus 12 और यह minus 12 ठीक न? पक्छांतर हुआ तो 12 हो गया इसको कर लेते हैं 5 दूनी 10 9x minus 10x बटे 5 greater than equal to minus 24 और 9 में से 10 गया minus x बटे 5 greater than equal to minus 24 देखे अब हम क्या करेंगे? दोनों पक्छों में minus 5 से गुड़ा कर देंगे ठीक न? देखे minus 5 से गुड़ा किये अगर हम देखे चीन बदल जाएगा ठीक न? यह हो जाएगा गुड़े minus यह 5 ठीक न? तो देखे यहां से यह तो कर जाएगा यह minus minus प्लस जाएगा और यह minus minus प्लस जाएगा ठीक न? तो 24 पंचे 120 हो जाएगा तो हम यही कर लेते हैं ठीक न? तीसरा हटा आ जगते रहें देख क्या आ गया? यक्स लेस दिन और इक्वल टू 120 है न? 24 पंचे 120 अब देखे लेस दिन और इक्वल टू तो 120 लिखेंगे close interval में और less than है तो मतलब minus infinite तक जाएंगे तो देखें ये answer आगया इसका ठीक ना, तो प्रस्च नमब 12 का हो गया आप प्रस्च नमबर 13 देखते हैं देखें प्रस्च नमबर 13 है इसको हल करेंगे 2 दूनी 4 यक्स 3 दूनी 6 minus 10 less than 6 x minus 12 तो ये हो जाएगा 4 x 6 में 10 गया तो minus 4 ठीक ना, छोटी से बड़ी संग्या घट रहे हैं less than ये 6 x minus 12 x x एक तरब करेंगे तो ये हो जाएगा 4 x minus 6 x less than minus 12 plus 4 तो देखें, 4 में 6 गया minus 2 x less than और ये कितना जाएगा minus 8 ठीक ना अब देखें, दोनों पक्षों में लिख सकते हैं दोनों पक्षों में minus 2 से भाग करने पर तो minus 2 से भाग कर लेते हैं ये minus 2 x बटे minus 2 तो चीन बदल जाएगा ठीक ना और minus 8 बटे ये minus 2 हो गया तो इसमें देखें ये 2, ये minus कट गया ये minus और ये 4 हो गया तो बोलता है x is greater than 4 तो 4 से बड़ा ठीक ना तो 4 और plus infinite ठीक ना तो ये answer हो गया इसका अब प्रस्ट नमबर 14 देखते हैं देखें प्रस्ट नमबर 14 है इसको हल कर लेते हैं तो लिखते हैं 37-3x-5 greater than और equal to 9x-8x plus 24 ठीक ना और इसको 37 मेंगर 5 घटा दें कितना हो जाएगा 32-3x greater than और equal to 9 में 8 गया x plus 24 अब x x से एक तरफ कर लेंगे तो minus 3x और इस x को इधर करेंगे greater than equal to 24-32 ते हो जाएगा minus 4x greater than or equal to 24 में अगर 32 गया तो कितना हो जाएगा यह जाएगा minus 12 है ठीक ना यह हो गया दो दो चार तीन और चार तीन और चोवीस छे साथ आठ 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 जाएगा तो जाएगा minus 8 ठीक ना 6 और दो आठ अब देखें दोनों पक्षों में क्या करेंगे हम minus 4x से भाग दे देंगे तो चीन पलट जाता है तो चीन पलट दिया हमने तो minus minus 4 चार कर गया x is greater less than or equal to 4 दूनी 8 यह 2 आया अब वोता है 2 से छोटा मगर बराबर भी तो 2 को भी सामिल करना है तो यह वाला ब्रेकड लगाएंगे और minus infinite लगाएंगे ठीक ना तो देखिए प्रेस्ट नमबर 14 का भी हल कर लिया अब प्रेस्ट नमबर 15 देखना है देखिए प्रेस्ट नमबर 15 है इसको हल कर लेते हैं हम लोग तो लिखा 8 बटे 4 less than इसका पहले आपस में हल कर लेते हैं इसका लगुत्म किता हो जाएगा 15 है और इसका उड़ा इसमें और इसका उड़ा इसमें कर लेंगे लगुत्म जिसे हल करते हैं हम लोग 5 और 5 एक्स माइनस 2 माइनस 3 7 एक्स माइनस 3 ये हो गया एक्स बटे 4 less than देखिए इसको हल कर लेते हैं 5 पचे 25 x माइनस 5 दूनी 10 7 एक्स एक्स और 3 एक्स और 9 बटे 15 तो ये हो जाएगा एक्स बटे 4 less than देखिए 25 में अगर 21 गया तो ये हो जाएगा 4 एक्स और माइनस 10 प्लस 9 तो मतलब माइनस 1 बटे ये 15 हो गया अब तीरे एक उड़ा कर लेते हैं इसका उड़ा इसमें और इसका उड़ा इन दो पदों में तीरे जाएगा 15 x less than 4 चुक 16 x minus 4 x x एक तरप करेंगे तो 15 x minus 16 x less than minus 4 तो ये प्राप्ट हो गया minus x less than minus 4 देखिए जब इसमें हम minus का गुड़ा करेंगे तो ये चीन पलट जाएगा और ये दोनों plus में हो जाएगे ठीक ना minus x एक उड़ा कर देंगे तो चीन पलट दिया अब बोलता है yax is greater than 4 मतलब 4 और इस तरप plus infinite ठीक ना 4 को सामिल नहीं किया है इसलिए open interval मतलब इस प्रका का चीन लगाएंगे हम लोग तो प्रेश नमबर 15 हल कर लिया अब प्रेश नमबर 16 देखते हैं देखे प्रेश नमबर 16 है इसको हमको हल करना है तो देखे लिखे 2x minus 1 बटे 3 greater than or equal to इसको आपस में पहले हल कर लेते हैं इसका लग उतनम कितना आएगा 20 तो इसका उड़ा इसमें करेंगे इसका उड़ा इसमें करेंगे तो ठीक ना तिवाल लिख देते हैं यहां पर 5 3x minus 2 minus 4 2 minus x ठीक ना मतलब जब आप 20 में से 20 को 4 से जब भाग देंगे 20 में तो 5 आया ठीक ना जो 5 उत्तर आया उसको उपर भी गुड़ा कर देते हैं और इसमें जब 20 का 20 में 5 से भाग करेंगे तो 4 आएगा 4 गुड़ा उपर में देखे लिख दिये हैं हमने अब इसको हल कर देंगे 2x minus 1 बटे 3 greater than or equal to यह हो जाएगा 15x minus 10 minus 8 minus 4x बटे 20 हो गया तो यह हो जाएगा 2x minus 1 बटे 3 greater than or equal to जेके 15 और 4 19 और यह minus 18 बटे 20 अब तेरे गुड़ा कर लेते हैं इसका तो यह हो जाएगा 20 दुनी 40x minus 20 ठीक ना 20 दुनी 40 20 एकम 20 greater than or equal to 19 37 ठीक ना अठ्था 39 54 अब यह x एक्स एक तरफ कर लेते हैं तो यह हो जाएगा 40x minus 57 x greater than or equal to minus 54 अब प्लस यह 20 हो गया तो इसको में आएगा देखे minus 17 x आ गया ठीक ना और greater than or equal to इनको जब करेंगे तो देखे यह 4 और यह 3 यह minus में जब आप minus 17 से भाग करेंगे देखे minus 17 से दोनों पक्चों में भाग करिया तो देखे चीन पॉलट जाएगा यह ठीक ना यह इस प्रकार बजाएगा minus 34 बटे minus 17 देखे कटके यह x बचेगा यहाँ x आ गया और less than और equal to देखे कि यह होगा 17 दुनी 34 दो ठीक ना दोनों minus पर कैंसल हो जाएगा तो बोलता है दो को भी लिजिए सामिल करिए सामिल कर दिया और बोलता है less than मतलब minus infinite ठीक ना तो देखे इसका भी हल हो गया प्रेश नामर 16 हमने हल कर लिया अब प्रेश नामर 17 हल करेंगे तो प्रेश नामर 17 लिखा है मतलब प्रेश नामर 17 से 20 तक की असमिकाओं का हल ग्याद कीजिए तथा उन्हें संख्या रेखा पर आलेकित कीजिए तो प्रेश नामर 17 हमनों हल करते हैं जैसे हम लोग करते आ हैं, वैसे करेंगे, 3x, इसको बाही तरह पक्छानता करेंगे, 2x less than 1, यह पक्छानता हुआ तो plus 2 हो गया, 3 में से 2 गया, x less than 3, देखें यह आया, x का मान 3 से छोटा, ठीक न, तो जब हम इसको बनाएंगे, तो यह हो गया 3 और छोटा, minus infinite, ठीक न, होता है संख्या रेखा पर दिखाना है हमको, तो हम देखें संख्या रेखा पर दिखाएंगे, एक संख्या रेखा हम ने हीच लिया, यह गवा 0, 1, 2, 3, यह होगया, minus 1, ठीक, minus 2, यह माइनस 1 तक ही राने देते हैं, ठीक न, यह रहा, ठीक संख्या रेखा है अब इसमें देखे बोला है यक से तीन से छोटा मत्तब तीन को हमको सामिल नहीं करना है तो देखे जब सामिल नहीं करना होता है तो तीन को यहाँ पर एठो गोला मार देते हैं ठीना इसको डॉट बोलते हैं सौरी, नॉड बोलते हैं, नॉड, और जब डार्क कर देंगे, तो इसको डार्ट बोल देंगे, ठीजिए न, तो हम एक नॉड ही लग बनाया हैं, है न, खाली यह बोला, और बोलता है, आब माइनस थ्री की तरफ जाईए, तो क्या करेंगे, यह जो है, इसको कलर कर देंगे, ठीजिए न, यह कलर कर देंगे, डार्क कर देंगे, कि हमको यह वाली चाहिए, इस तरह, ठीजिए न, तो यह हमारा संख्या रेखा, पर हमने इसको दिखाया, ठीजिए इसको पुरा अच्छे से कलर कर दीजिएगा, डार्क कर दीजिएगा, बस हो गया, तो यह हो गया, प प्रस नमबर 18 भी हल करते हैं यही पर हम क्या करेंगे x x एक तरफ कर लेते हैं 5 x इसको इस तरफ करेंगे माइनस 3 x greater than or equal to minus 5 इसको उधर पक्छानता कर देते हैं तो 5 में से 3 गया 2 x greater than or equal to 2 यह हो जाएगा minus 2 हो जाएगा ठीना अब 2 से भाग कर देते हैं हम लोग तो 2 x बटे 2 greater than or equal to minus 2 बटे 2 तो देखें कट क्या जाएगा 1 तो हमारा देखें क्या हो जाएगा x is greater than or equal to 1 ठीक ना देखें minus 1 है अब यह minus छूट रहा था तो minus 1 अब बराबर भी है minus 1 से और उससे बड़ा है तो हम लोग क्या लेंगे यहाँ पे देखें minus 1 को भी सामिल किया पिसले इससे बढ़ा ब्रिकट लगाया close interval और कहां तक अनन तक ठीक ना यह हमने बना लिया अब इसका हम संख्या रेखा पर दिखाएंगे तो क्या आएगा देखें संख्या रेखा बना लिया यह 0 minus 1 minus 2 और यह 1 यह 2 कर लिया ठीक ना ऐसे किया अब देखें minus 1 को सामिल करना है इसलिए यहाँ पर हम dark कर देंगे यह डॉट लगाएंगे ठीक ना और plus infinite तक जाना है तो इस ठीक ना तो यह देखी यह हमने संख्या रेखा पर इसको दिखाया यहाँ infinite लगा लेते हैं यह infinite हो गया ठीक ना देखेंगे प्रस नमबर उनाइस है यह इसको हल करते हैं हम लोग 3 एक कम 3 माइनस 3 एक्स लेस देन 2 एक्स प्लस 8 एक्स एक तरफ माइनस 3 एक्स माइनस 2 एक्स लेस देन 8 माइनस 3 तीन को उधर पक्छानता कर दिया यह हो गया माइनस 5 एक्स लेस देन 5 अब देखें माइनस 5 से हम भाग करेंगे इसको दोनों तर पक्छों में ठीक ना लिख दो पक्षो में माइनस पांच से भाग देने पर तो देखिए भाग दे लेते हैं माइनस पांच यक्स बटे माइनस पांच लेस देखिए चीन बदल जाएगा ये चीन बदल गया ये बटे माइनस फाइव देखिए ये कट गया ये यक्स इस ग्रेटर देन ये माइनस एक आय ठीक ना, बोलता यक्स से माइनस वन से बड़ा होना चाहिए तो माइनस वन से बड़ा कर लेते हैं तो देखे, माइनस वन से बड़ा माइनस वन है ना, माइनस वन, open interval मतलब यह खुला रहेगा और यह अननतक, माइनस वन से बड़ा चाहिए हमको तो plus infinite की तरफ जाएंगे, ठीक ना, और जब इसका हम संख्या रेखा पर दिखाएंगे, तो देखें संख्या रेखा पर इस पकार दिखेगा, 0, minus 1, minus 2, 1, 2, 3, और यह infinite तर, ठीक ना, तो अब देखें इसमें, minus 1 को सामिल नहीं करना है, तो हमें आपर node बना देते हैं, और इ तो यह हो गया, प्रस्ट नमबर, उन्हें इसको हमने हल कर लिया, अब प्रस्ट नमबर 20 देखते हैं, तो देखें प्रस्ट नमबर 20 है, इसको हम लोग हल करते हैं, यक्स बटे 2, greater than or equal to, देखें इसका लगुतम लेंगे तो 15 हो जाएगा, और यह हो जाएगा, पांच, पा यक्स माइनस 3, देखें लगुतम लिये हैं, फिर हो जाएगा, यक्स बटे 2, greater than or equal to, 25 एक्स माइनस 5 दुनी 10, सात तरीक 21, और 3 दिकाई 9, बटे, यह 15 हो गया, ठीक न, यह हो जाएगा, यक्स बटे 2, greater than or equal to, 25 में 21 किया, यह 4 एक्स, और यह हो जाएगा, माइनस 1, बटे 15 तो यह गुड़ा कर लेते हैं, यह जाएगा, 15 एक्स, greater than or equal to, 4 दुनी 8, माइनस 2, ठीक न, पक्षानता कर लेते हैं, इसको, तो 15 एक्स, minus 8 एक्स, is greater than or equal to, माइनस 2, ठीक न, तो इसमें कितना हो जाएगा, 7 एक्स, greater than or equal to, माइनस 2, ठीक न, और 7 पक्षानता कर देंगे, त माइनस टू बाई यह सेबन हो जाएगा ठीक ना अब देखे इसका अंतराल देखे कि संख्या रेखा पर किसे इसको दिखाएंगे देखे यह लिखा क्या है उसको देख लेते हैं पले साथ से भाग दे लेते हैं यह जगा जीरो साथ दुनी चाउदर छे आर सते छपपन ठीक है तो लगभग 28, 0.28 है मतलब इसको हम लेख सकते हैं देखे यक्स इस greater than or equal to minus 0.28 के लगभग है ठीक ना अभी और आएगा इसका आगेमान तो देखे हमको greater than or equal to इससे हमको अधिक चाहिए ठीक ना तो हम देखे इसको देखे पहले हम इसको अंतराल में दिखा लेते हैं त बड़ा है है ना मानस दो बटे साथ से बड़ा है तो हम plus infinite की तरफ यह जाएंगे ठीक ना तो यह हमने दिखा लिया